हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh की number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 28 जून 2019 और यह हमारी एक सौ छियासीवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसका कार्यकाल बढ़ाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है अमिताभ कांत। हाल ही में अमिताभ कांत का कार्यकाल बढ़ाया गया है। दोस्तों केंद्र सरकार के नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत का कार्यकाल हाल ही में दो साल के लिए बढ़ाया गया है। अमिताभ कांत का कार्यकाल 30 जून को खत्म होना था, लेकिन अब दो साल बढ़ा दिया है और 30 जून 2021 तक के लिए ये नीति आयोग के सीईओ पद पर बने रहेंगे। तो आपको ये एक इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों मैसूर रेलवे स्टेशन। हाल ही में मैसूर रेलवे स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें यह सर्टिफिकेट पाने वाला यह दक्षिण पश्चिम रेलवे का पहला और देश का दूसरा स्टेशन है। रेलवे ने सैंतीस रेलवे स्टेशनों को इको स्मार्ट बनाने का फैसला लिया है। इनमें से मैसूर को गुणवत्ता, सुरक्षा और पर्यावरण प्रबंधन के बेहतर उपायों को सफलता मिली है, जिसके कारण इसे आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें इको स्मार्ट स्टेशन मध्य प्रदेश में भी एक बनाई जानी है, जो मदन महल स्टेशन है, जो जबलपुर में है। दोस्तों अब बात करते हैं आईएसओ सर्टिफिकेट की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों इसका full form international organisation of standardisation होता है। इसकी स्थापना यानी आईएसओ की स्थापना 23 फरवरी 1947 यानी 1947 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। एक सौ चौसठ जो देश हैं वह आईएसओ सर्टिफिकेट के मेंबर कंट्री हैं। दोस्तों इसके जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है जॉन वॉल्टर। तो इतना आपको आईएसओ के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे रॉ चीफ बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सामंत गोयल। हाल ही में सामंत गोयल को रॉ का चीफ बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, सामंत गोयल 29 जून को रिटायर हो रहे रॉ के प्रमुख अनिल के धम धसमाना, अनिल के धसमाना की जगह लेंगे। दोस्तों आपको सामंत गोयल के बारे में बता दें, ये बालाकोट एयर स्ट्राइक की रणनीति बनाने वाले वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं। दोस्तों इन्हें हाल ही में रॉ का चीफ बनाया गया है। रॉ का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा ये नाम अरविंद कुमार, इनके बारे में भी दोस्तों आपको बता दें तो अरविंद कुमार ये भी आईपीएस अधिकारी हैं और इन्हें आईबी का डायरेक्टर बनाया गया है। उन्नीस सौ चौरासी बैच के ये आईपीएस अधिकारी हैं। तो आपको इन दोनों नियुक्तियों के बारे में याद रखना है। सामंत गोयल को रॉ का चीफ और अरविंद कुमार को आईबी का चीफ बनाया गया है। दोस्तों ये एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। कई लोग आप में से बोलते हैं कि एक जो एमपी का एग्जाम है उसमें इंडिया का और इंटरनेशनल क्यों ऐड करते हैं। तो दोस्तों आपको मैं कोई भी एग्जाम उठा के देख देख सकते हैं आप, उसमें ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसमें नेशनल, इंटरनेशनल और एमपी का करंट अफेयर ना पूछा गया हो। दोस्तों इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे एमपीपीएससी आयोग के नए सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है चंद्रशेखर रैकवार। हाल ही में चंद्रशेखर रैकवार को एमपीपीएससी आयोग का नया सदस्य चुना गया है। दोस्तों हाल ही में Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग के नए सदस्य के रूप में चंद्रशेखर रैकवार को चुना गया है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में गठित मंत्रियों की दो सदस्यीय चयन समिति ने इसे मंजूरी दी है। तो आपको याद रखना है। वैसे दोस्तों आपको बता दें, आयोग के इस समय प्रोफेसर चौबे चेयरमैन है, एमपीपीएससी आयोग के चेयरमैन है professor Bhaskar Chaubey. Next question, हाल ही में किस राज्य में आईएएस अधिकारियों को जिलों का जिम्मा सौंपा गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. हमारे Madhya Pradesh में हाल ही में आईएएस अधिकारियों को एक एक जिले में तैनात किया गया है, इन्हें जिम्मा सौंपा गया है। दोस्तों आपको बता दें ये जिम्मा क्या है और इसके बारे में बता दें, दिग्विजय सिंह की सरकार में आईएएस अधिकारियों को जिलों के प्रभारी सचिव बनाने की व्यवस्था लागू की गई थी और दोस्तों अब 15 साल बाद फिर से आईएएस अफसरों को जिलों का जिम्मा सौंपा जा रहा है। यह काम 15 साल बाद कमलनाथ की सरकार ने किया है। दोस्तों आपको बता दें इन आईएएस अफसरों का काम क्या होगा, तो ये काम करेंगे जनता से जुड़े विषयों के निराकरण पर दोस्तों, अलग-अलग विभागों के विकास से जुड़ी राशि के साथ इन कामों को करने वाली संस्थाओं में समन्वय बनाएँगे। आकस्मिक आपदा या घटना होने पर प्रभारी सचिव जिलों में संपर्क में रहेंगे। तो ये सभी काम होंगे इन आईएएस अफसरों के। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अभिभावकों को शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh. Madhya pradesh में अभिभावकों को शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें, शासकीय व प्राइवेट विद्यालयों में शिक्षक अब जो बच्चों के पिता माता-पिता होते हैं यानी अभिभावक या पेरेंट्स को मोबाइल नंबर लेकर उनको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा जाएगा। इसके माध्यम से शिक्षक बच्चों के अभिभावकों से सतत संपर्क में रहेंगे। ये विद्यालय में प्रतिदिन होने वाले विद्यार्थियों की गतिविधि का विवरण अभिभावकों को देंगे। दोस्तों, इसका हाल ही में लोक शिक्षण आयुक्त जयश्री कियावत ने आदेश दिए हैं और इसका सख्ती से पालन करने को कहा गया है। तो पूरे राज्य में अभिभावकों का जो नंबर होगा वह शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे देवास का अपर कलेक्टर बनाया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है नरेंद्र कुमार सूर्यवंशी। हाल ही में नरेंद्र कुमार सूर्यवंशी को देवास जिले का अपर कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों, स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, उनके बारे में भी आपको बता दें। तो सबसे पहले बात करते हैं सुनील राज नायर की। इन्हें हाल ही में श्योपुर का संयुक्त कलेक्टर बनाया गया है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं राजेश ओगरे की। इन्हें हाल ही में उप सचिव बनाया गया है वन विभाग में। फिर बात करते हैं चंद्रशेखर शुक्ला की। तो दोस्तों, इन्हें हाल ही में अपर कलेक्टर बनाया गया है गुना जिले में। तो ये चारों आपको नाम याद रखने हैं, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल की विशाल झील को किस राजा ने बनवाई थी? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है होशंग शाह। होशंग शाह ने भोपाल की विशाल झील का निर्माण कराया था। दोस्तों, आपको बता दें, होशंग शाह ने ही होशंगाबाद जिले का या होशंगाबाद शहर का गठन किया था। तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की राजधानी 1956 में बनाई गई थी भोपाल। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व यह आठ सौ चौवन है, यह भोपाल जिले में ही है। द्वितीय आकाशवाणी केंद्र की स्थापना भोपाल में 31 अक्टूबर 1956 यानी 56 में की गई थी।
भारत भवन की स्थापना उन्नीस सौ बयासी यानी 1982 में की गई थी भोपाल में ही। दोस्तों, राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे 1994 में भोपाल में की गई थी। देश की सबसे बड़ी मस्जिद, जिसे हम ताजुल मस्जिद के नाम से जानते हैं, यह भोपाल जिले में ही स्थित है। दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र का निर्माण भोपाल में ही कराया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भी भोपाल में ही बनाया गया है। प्रदेश का पहला सेल रचित जैव खाद्य संयंत्र भी भोपाल में ही लगाया गया है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय की स्थापना भी भोपाल में ही की गई है। 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थी भोपाल में। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रमुख पर्यटन केंद्रों में खजुराहो का स्थान कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है तीसरा। भारत के प्रमुख पर्यटन केंद्रों में खजुराहो का स्थान तीसरा है। दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही के एग्जाम में यह पूछा गया था। दोस्तों अब बता दें आपको खजुराहो के बारे में, तो खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहो में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है। दोस्तों खजुराहो के जो प्रसिद्ध मंदिर हैं उनके बारे में बता दें तो कंदरिया देव मंदिर यहाँ का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। सह मंदिर, लक्ष्मी मंदिर, दे, देवी जगदम्बा मंदिर, इसके अलावा दोस्तों चित्रगुप्त या सूर्य मंदिर, ये सभी दार्शनिक स्थल हैं खजुराहो में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में 500 और 2000 के नोटबंदी कब की गई थी? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 8 नवंबर 2017 को। 8 नवंबर 2017 को 500 और 2000 के नोटों की नोटबंदी की गई थी भारत में। दोस्तों ये एक मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद रख लें, ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये आपको याद रखना है। भारत में नोटबंदी की गई थी 8 नवंबर 2017 को। कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना है 8 नवंबर 2017। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 27 जून। हाल ही में 27 जून को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग दिवस मनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें हाल ही में इस दिवस की शुरुआत 2017 में की गई है। दोस्तों इस संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसकी शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग के बारे में युवाओं को जागरूकता फैलाना है।
तो आपको इतना इस दिवस के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस बल्लेबाज ने सबसे तेज 20,000 अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए हैं? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। हमारी इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने हाल ही में सबसे तेज 20,000 अंतर्राष्ट्रीय रन पूरे किए हैं। दोस्तों आपको बता दें, इन्होंने इस रिकॉर्ड के साथ सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। दोस्तों सचिन तेंदुलकर चार सौ तिरपन पारियों में 20,000 रन बनाए थे। वहीं अगर विराट की बात करें तो इन्होंने 417 पारियों में 20,000 रन बनाकर यह रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों आपको बता दें, विराट कोहली विश्व के नंबर वन बल्लेबाज हैं आईसीसी रैंकिंग में। वहीं अगर बॉलर की बात करें तो दोस्तों गेंदबाजों में जसप्रीत बुमराह आईसीसी रैंकिंग में पहले स्थान पर मौजूद हैं। ये दोनों भारतीय क्रिकेटर हैं। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड किस जिले में हुआ था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है छतरपुर जिले में। Madhya Pradesh के छतरपुर जिले में एक हत्याकांड हुआ था जिसे Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, बुंदेली समारोह का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया है? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day. Hello दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 28 जून 2019 और यह हमारी एक सौ छियासीवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसका कार्यकाल बढ़ाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है अमिताभ कांत। हाल ही में अमिताभ कांत का कार्यकाल बढ़ाया गया है। दोस्तों केंद्र सरकार के नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत का कार्यकाल हाल ही में दो साल के लिए बढ़ाया गया है। अमिताभ कांत का कार्यकाल 30 जून को खत्म होना था, लेकिन अब दो साल बढ़ा दिया है और 30 जून 2021 तक के लिए ये नीति आयोग के सीईओ पद पर बने रहेंगे। तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों मैसूर रेलवे स्टेशन। हाल ही में मैसूर रेलवे स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, यह सर्टिफिकेट पाने वाला यह दक्षिण पश्चिम रेलवे का पहला और देश का दूसरा स्टेशन है। रेलवे ने सैंतीस रेलवे स्टेशनों को इको स्मार्ट बनाने का फैसला लिया है। इनमें से मैसूर को गुणवत्ता, सुरक्षा और पर्यावरण प्रबंधन के बेहतर उपायों को सफलता मिली है, जिसके कारण इसे आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, इको स्मार्ट स्टेशन Madhya Pradesh में भी एक बनाई जानी है, जो मदन महल स्टेशन है, जो जबलपुर में है। दोस्तों अब बात करते हैं आईएसओ सर्टिफिकेट की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, इसका full form international organisation of standardisation होता है। इसकी स्थापना यानी आईएसओ की स्थापना 23 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस यानी 1947 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। एक सौ चौसठ जो देश हैं वह आईएसओ सर्टिफिकेट के मेंबर कंट्री हैं। दोस्तों इसके जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है जॉन वॉल्टर। तो इतना आपको आईएसओ के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे रॉ चीफ बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सामंत गोयल। हाल ही में सामंत गोयल को रॉ का चीफ बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, सामंत गोयल 29 जून को रिटायर हो रहे रॉ के प्रमुख अनिल के धम धसमाना, अनिल के धसमाना की जगह लेंगे। दोस्तों आपको सामंत गोयल के बारे में बता दें, ये बालाकोट एयर स्ट्राइक की रणनीति बनाने वाले वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं। दोस्तों इन्हें हाल ही में रॉ का चीफ बनाया गया है। रॉ का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा ये नाम अरविंद कुमार, इनके बारे में भी दोस्तों आपको बता दें तो अरविंद कुमार ये भी आईपीएस अधिकारी हैं और इन्हें आईबी का डायरेक्टर बनाया गया है। उन्नीस सौ चौरासी बैच के ये आईपीएस अधिकारी हैं। तो आपको इन दोनों नियुक्तियों के बारे में याद रखना है। सामंत गोयल को रॉ का चीफ और अरविंद कुमार को आईबी का चीफ बनाया गया है। दोस्तों ये एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है।
कई लोग आप में से बोलते हैं कि एक जो एमपी का एग्जाम है उसमें इंडिया का और इंटरनेशनल क्यों ऐड करते हैं। तो दोस्तों, आपको मैं कोई भी एग्जाम उठा के देख देख सकते हैं आप, उसमें ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसमें नेशनल, इंटरनेशनल और एमपी का करंट अफेयर ना पूछा गया हो। दोस्तों, इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे एमपीपीएससी आयोग के नए सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है चंद्रशेखर रैकवार। हाल ही में चंद्रशेखर रैकवार को एमपीपीएससी आयोग का नया सदस्य चुना गया है। दोस्तों, हाल ही में Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग के नए सदस्य के रूप में चंद्रशेखर रैकवार को चुना गया है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में गठित मंत्रियों की दो सदस्यीय चयन समिति ने इसे मंजूरी दी है। तो आपको याद रखना है। वैसे दोस्तों, आपको बता दें, आयोग के इस समय प्रोफेसर चौबे चेयरमैन है। एमपीपीएससी आयोग के चेयरमैन है प्रोफेसर भास्कर चौबे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में आईएएस अधिकारियों को जिलों का जिम्मा सौंपा गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. हमारे Madhya Pradesh में हाल ही में आईएएस अधिकारियों को एक एक जिले में तैनात किया गया है, इन्हें जिम्मा सौंपा गया है। दोस्तों, आपको बता दें ये जिम्मा क्या है और इसके बारे में बता दें, दिग्विजय सिंह की सरकार में आईएएस अधिकारियों को जिलों के प्रभारी सचिव बनाने की व्यवस्था लागू की गई थी और दोस्तों अब 15 साल बाद फिर से आईएएस अफसरों को जिलों का जिम्मा सौंपा जा रहा है। यह काम 15 साल बाद कमलनाथ की सरकार ने किया है। दोस्तों, आपको बता दें इन आईएएस अफसरों का काम क्या होगा, तो ये काम करेंगे जनता से जुड़े विषयों के निराकरण पर। दोस्तों, अलग-अलग विभागों के विकास से जुड़ी राशि के साथ इन कामों को करने वाली संस्थाओं में समन्वय बनाएँगे। आकस्मिक आपदा या घटना होने पर प्रभारी सचिव जिलों में संपर्क में रहेंगे। तो ये सभी काम होंगे इन आईएएस अफसरों के। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अभिभावकों को शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में अभिभावकों को शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें शासकीय व प्राइवेट विद्यालयों में शिक्षक अब जो बच्चों के पिता माता पिता होते हैं यानी अभिभावक या पेरेंट्स को मोबाइल नंबर लेकर उनको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा जाएगा। इसके माध्यम से शिक्षक बच्चों के अभिभावकों से सतत संपर्क में रहेंगे। ये विद्यालय में प्रतिदिन होने वाले विद्यार्थियों की गतिविधि का विवरण अभिभावकों को देंगे। दोस्तों, इसका हाल ही में लोक शिक्षण आयुक्त जयश्री कियावत ने आदेश दिए हैं और इसका सख्ती से पालन करने को कहा गया है। तो पूरे राज्य में अभिभावकों का जो नंबर होगा वह शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे देवास का अपर कलेक्टर बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है नरेंद्र कुमार सूर्यवंशी। हाल ही में नरेंद्र कुमार सूर्यवंशी को देवास जिले का अपर कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, उनके बारे में भी आपको बता दें। तो सबसे पहले बात करते हैं सुनील राज नायर की। इन्हें हाल ही में श्योपुर का संयुक्त कलेक्टर बनाया गया है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं राजेश ओगरे की। इन्हें हाल ही में उप सचिव बनाया गया है वन विभाग में। फिर बात करते हैं चंद्रशेखर शुक्ला की। तो दोस्तों इन्हें हाल ही में अपर कलेक्टर बनाया गया है गुना जिले में। तो ये चारों आपको नाम याद रखने हैं, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल की विशाल झील को किस राजा ने बनवाई थी? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है होशंग शाह। होशंग शाह ने भोपाल की विशाल झील का निर्माण कराया था। दोस्तों आपको बता दें होशंग शाह ने ही होशंगाबाद जिले का या होशंगाबाद शहर का गठन किया था। तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की राजधानी 1956 में बनाई गई थी भोपाल। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व यह आठ सौ चौवन है, यह भोपाल जिले में ही है। द्वितीय आकाशवाणी केंद्र की स्थापना भोपाल में 31 अक्टूबर 1956 यानी 56 में की गई थी। भारत भवन की स्थापना 1982 यानी 1982 में की गई थी भोपाल में ही। दोस्तों राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे 1994 में भोपाल में की गई थी। देश की सबसे बड़ी मस्जिद जिसे हम ताजुल मस्जिद के नाम से जानते हैं, यह भोपाल जिले में ही स्थित है। दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र का निर्माण भोपाल में ही कराया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भी भोपाल में ही बनाया गया है। प्रदेश का पहला सेल रचित जैव खाद्य संयंत्र भी भोपाल में ही लगाया गया है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय की स्थापना भी भोपाल में ही की गई है। 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थी भोपाल में। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रमुख पर्यटन केंद्रों में खजुराहो का स्थान कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है तीसरा। भारत के प्रमुख पर्यटन केंद्रों में खजुराहो का स्थान तीसरा है। दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही के एग्जाम में यह पूछा गया था। दोस्तों अब बता दें आपको खजुराहो के बारे में, तो खजुराहो Madhya Pradesh के छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहो में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है। दोस्तों खजुराहो के जो प्रसिद्ध मंदिर हैं उनके बारे में बता दें तो कंदरिया देव मंदिर यहाँ का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। सह मंदिर, लक्ष्मी मंदिर, दे, देवी जगदम्बा मंदिर, इसके अलावा दोस्तों चित्रगुप्त या सूर्य मंदिर, ये सभी दर्शनीय स्थल हैं खजुराहो में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कब सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 27 जून। हाल ही में 27 जून को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग दिवस मनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें हाल ही में इस दिवस की शुरुआत 2017 में की गई है। दोस्तों इस संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसकी शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग के बारे में युवाओं को जागरूकता फैलाना है। तो आपको इतना इस दिवस के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस बल्लेबाज ने सबसे तेज 20,000 अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए हैं? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। हमारी इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने हाल ही में सबसे तेज 20,000 अंतर्राष्ट्रीय रन पूरे किए हैं। दोस्तों आपको बता दें इन्होंने इस रिकॉर्ड के साथ सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। दोस्तों सचिन तेंदुलकर चार सौ तिरपन पारियों में 20,000 रन बनाए थे। वहीं अगर विराट की बात करें तो इन्होंने 417 पारियों में 20,000 रन बनाकर यह रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों आपको बता दें विराट कोहली विश्व के नंबर वन बल्लेबाज हैं आईसीसी रैंकिंग में। वहीं अगर बॉलर की बात करें तो दोस्तों गेंदबाजों में जसप्रीत बुमराह आईसीसी रैंकिंग में पहले स्थान पर मौजूद हैं। ये दोनों भारतीय क्रिकेटर हैं। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड किस जिले में हुआ था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है छतरपुर जिले में। Madhya Pradesh के छतरपुर जिले में एक हत्याकांड हुआ था जिसे Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है बुंदेली समारोह का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया है? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।